किसानों के साथ हो रहा अन्याय नीमज कृषी उपज मंडी में भोजन में मिल रही पतली दाल और सुखी पुडिया नमस्कार मैं हूरीया विपलिवाल और आप देख रहे हैं डिजिटल यूज चैनल MP7 News, वेब एंड यूटूब न्यूज चैनल आप MP7 News चैनल को सब्सक्राइब शरूर करें देखिए नीमज कृषी मंडी की विशेश बड़ी खबर जी हाँ नीमज कृषी उपज मंडी में भोजन के नाम पर किसानों के साथ भारी अन्याय हो रहा है भोजन में सुखी पुडिया मिल रही है डाल के नाम पर पानी परची के साथ पांच रुपई में और बीना परची के खाने के 20 रुपई वसुले जा रहे है दूर दूर से आये किसानों की अगर भोजन व्यवस्ता भी सही ढंग से ना हो तो बेचारा किसान कहा जाएगा प्रशाशन की तरफ से तो इनके पास पूरी राशी जमा हो रही है फिर खाने के नाम पर यह घाल गुसेड क्यों एक किसान के अनुसार भोजनाले प्रबंधन का व्यवहार भी अच्छा नहीं है किसानों के साथ दुर व्यवहार किया जा रहा है कभी-कभी तो किसानों के साथ गाली गलोश तक कर दी जाती है प्रशाशन को समय समय पर भोजन की जाज कर किसानों के साथ न्याय करना चाहिए खबरों की अधिक जानकारी के लिए देखते रहिए हमारे साथ MP7 News